प्रदेश की 10 लोकसभा सीटों पर congress ने ऐलान कर दिया है अपने रणबांकुरों का, अपने प्रत्याशियों का। लेकिन 8 लोकसभा सीट ऐसी है जहां पर अब मोहरे तैयार हो चुके हैं और सियासत का जो रण है वो बिछ चुका है। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं कार्यक्रम kahisuni और मैं हूं आपके साथ अभिषेक तिवारी। Rajasthan में इस बार लोकसभा चुनाव में 25 की 25 ही लोकसभा सीटें फिर से तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाएगी या फिर congress अपनी खोई हुई जमीन को हासिल करने में कामयाब हो पाएगी, इसे लेकर के अब सियासी चर्चा सदन से लेकर के चाय और पान की दुकान तक पहुंचने लगी है। लोकसभा चुनाव बिल्कुल नजदीक है। अगले एक दो दिन में जैसे ही लोकसभा चुनाव की घोषणा होती है, अधिसूचना जारी होती है, पता चल जाएगा कि Rajasthan में कब चुनाव होने वाले हैं और कितने चरणों में चुनाव होंगे। पिछली बार की बात करें तो पूर्वी और पश्चिमी Rajasthan में दो अलग-अलग चरणों में चुनाव हुए थे। इस बार क्या एक ही चरण में Rajasthan की 25 सीटों में चुनाव हो जाएगा या Rajasthan की 25 लोकसभा सीटों को भी दो चरणों के चुनाव में विभक्त कर दिया जाएगा, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आज हम kahisuni में जो बात करने वाले हैं, दरअसल वो बात करने वाले हैं congress के उन रणबांकुरों की जिनको पहली बार लोकसभा चुनाव में उतारा गया है। पहली बार कहने का अर्थ दरअसल ये नहीं है कि वो पहली बार चुनाव लड़ रहे हों। बात दरअसल ये है कि पिछले दो बार के चुनावों को अगर देख लें तो करारी हार झेलनी पड़ी है लोकसभा चुनाव में। विधानसभा चुनाव के नतीजे भले ही कुछ भी रहे हों, लेकिन लोकसभा चुनाव के जो नतीजे हैं वो एक जैसे आते रहे हैं। हालांकि 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद जब उपचुनाव हुए थे अजमेर लोकसभा सीट पर और अलवर लोकसभा सीट पर, तो दोनों में जीत हासिल की थी रघु शर्मा के रूप में अजमेर से और करण सिंह यादव के रूप में अलवर से congress ने। लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में क्या परिणाम रहा? ठीक वैसा ही जैसा 2014 के लोकसभा चुनाव में रहा। 25 की 25 लोकसभा सीटों पर क्लीन स्वीप कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने। लेकिन क्या इस बार लोकसभा चुनाव में congress कोई करिश्मा कर पाएगी? क्या congress के पास इस समय ऐसे मजबूत कैंडिडेट हैं जो मोदी को हरा सके? जी हां, क्योंकि Rajasthan में अगर 25 लोकसभा सीटें दे दी जाती हैं भाजपा के खाते में, 26 लोकसभा सीटें अगर गुजरात में दे दी जाती हैं, 29 में से 28 लोकसभा सीटें और 2014 की बात करें तो 27 दे दी जाती है भारतीय जनता पार्टी के खाते में मध्य प्रदेश से, तो इसमें प्रत्याशियों की हार या जीत नहीं है।
बल्कि प्रत्याशी खुद भी यह बात कहते हैं कि आप हमें नहीं चुन रहे, आप प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व को चुन रहे हैं। तो congress के कैंडिडेट को यहां पर बीजेपी के प्रत्याशी के सामने चुनाव नहीं लड़ना है, बल्कि चुनाव लड़ना है मोदी की चुनौती के सामने, मोदी की गारंटी के सामने। और उस गारंटी के जवाब में क्या ये 10 लोकसभा प्रत्याशी धरातल पर खरे उतर पाएंगे? फिलहाल kahisuni बातों की अगर हम तह तक जाएं तो पता चलता है कि जो टिकट बंटवारा हुआ है उसमें भी दरअसल ये याद रखा गया है कि किसी भी नेता को नाराज नहीं करना है। और अगर आप 10 टिकटों को देखें तो इसमें 4 टिकट जो हैं वो पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपने खेमे से दिलवाने में सफल रहे हैं, 3 टिकट सचिन पायलट ने दिलवाए हैं, 1 टिकट प्रियंका गांधी की सिफारिश से भी आया है राजस्थान में, 1 टिकट भंवर जितेंद्र सिंह की सिफारिश पर है, तो वहीं 1 टिकट राहुल कस्वां का है, जिन्होंने एक दिन पहले ही congress ज्वाइन की थी। और उन्हें तो लिहाजा इसीलिए congress में लिया गया था कि आपको चुरू की सीट से उम्मीदवार बना करके उतारा जाएगा, तो उनके साथ तो एक प्रॉमिस था जो प्रॉमिस पूरा भी हुआ है। लेकिन वो कौन-कौन से उम्मीदवार हैं और किस-किस की सिफारिश पर उन्हें टिकट मिला है, इसके बारे में तो हम फिर कभी बात कर ही लेंगे। लेकिन आज बात करते हैं कि अब सियासी रण में कौन-कौन से प्रत्याशी जो हैं वो आमने सामने हैं और वो कौन से 10 प्रत्याशी हैं जो congress ने घोषित किए हैं अपनी तरफ से मंगलवार शाम को। दूसरी सूची आई, 10 प्रत्याशी घोषित हुए। दसों प्रत्याशियों के नाम हम आपको बता दें तो सबसे पहले अलवर लोकसभा सीट पर ललित यादव को टिकट दिया गया है। ललित यादव को टिकट देने का सबसे बड़ा कारण यह है कि congress इस चुनाव में एक नैरेटिव सेट करना चाहती है। और नैरेटिव क्या कि भैया बीजेपी ने जो है वो बाहरी प्रत्याशी उतारा है, यादव कैंडिडेट हैं, अलवर में अहीर समाज के काफी वोट हैं, लेकिन हमने आपको यादव कैंडिडेट तो दिया ही, लेकिन हम बाहर से आपके लिए प्रत्याशी नहीं लाए, बल्कि आपके बीच का विधायक ललित यादव प्रत्याशी बना करके उतारा है। तो एक नैरेटिव सेट किया जाएगा कि भूपेंद्र यादव बाहरी हैं और ललित यादव आपके अपने। ललित यादव अलवर से प्रत्याशी हैं। अगली सीट की तरफ अगर हम बात करें बढ़ें तो भरतपुर लोकसभा सीट, जिस टिकट की मैं बात कर रहा था कि प्रियंका गांधी की सिफारिश पर यह टिकट आया है, तो आपको बता दें कि लड़की हूं लड़ सकती हूं जो अभियान प्रियंका गांधी ने चलाया था, उस अभियान में एक नेत्री ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। राजस्थान की वो नेत्री जो कटूमर से विधानसभा का चुनाव भी लड़ी, लेकिन महज 409 वोटों से वो चुनाव विधायक का हार गई। लेकिन हौसला पस्त नहीं हुआ।
लोकसभा चुनाव का टिकट मांगा और लोकसभा का टिकट भी दिया है congress ने। संजना जाटव की हम यहां पर बात कर रहे हैं। संजना जाटव युवा चेहरा, लॉ ग्रेजुएट, प्रत्याशी बनकर के अब उतरी हैं भरतपुर लोकसभा सीट से और प्रियंका गांधी की बेहद नजदीकी भी हैं। इसके बाद बात करें बीकानेर लोकसभा सीट की, तो बीकानेर लोकसभा सीट में इस बार गोविंद राम मेघवाल पर दांव खेला है। वही गोविंद राम मेघवाल जो खाजूवाला से विधायक हुआ करते थे और मंत्री भी थे गहलोत सरकार में, चुनाव हार गए विधायक का, लेकिन इस बार उन्हें लोकसभा चुनाव लड़ाया जा रहा है अर्जुन राम मेघवाल और इनका आमना सामना होगा। यहां पर आपको यह भी बताते हुए चलें कि संजना जाटव का जो मुकाबला है वो पूर्व सांसद रामस्वरूप कोली से है। खैर, बढ़ते हैं फिर से बीकानेर की ओर, तो अर्जुन राम मेघवाल और गोविंद राम मेघवाल का आमना सामना होगा। गोविंद राम मेघवाल को जैसे ही कल टिकट मिला, घोषणा हुई, तो गोविंद राम मेघवाल ने तीखे बाण छोड़ दिए अर्जुन राम मेघवाल के ऊपर और कहा कि उन्होंने 10 साल में दरअसल कोई काम नहीं किया है और जब इस बार प्रत्याशी जाएंगे भी अपने संसदीय क्षेत्र में तो विशेषकर भाजपा के जो प्रत्याशी हैं उनसे 10 साल का हिसाब किताब दरअसल पूछा जाएगा, क्योंकि congress यही सवाल पूछेगी कि 25 लोकसभा सांसदों ने किया क्या। लिहाजा कई सारे टिकट जो हैं वो तो काट दिए हैं भारतीय जनता पार्टी ने, लेकिन जिन्हें टिकट मिला है और वो तीसरी बार मैदान में हैं तो उनके साथ क्या कुछ होगा ये तो भविष्य के गर्भ में है। खैर, अगली लोकसभा सीट की ओर बढ़ते हैं और बात करते हैं चित्तौड़गढ़ संसदीय क्षेत्र की। तो चित्तौड़गढ़ से एक बार फिर उस उम्मीदवार पर भरोसा जताया है जो दशकों पहले इसी लोकसभा सीट से जीत करके सांसद भी बने हैं, उदयलाल आंजना। सहकारिता मंत्री हुआ करते थे अभी गहलोत सरकार में और एक बार फिर से उन पर दांव खेला है। उदयलाल आंजना पिछला चुनाव जो था 2014 की जब हम बात करें तो वो जालोर सिरोही चुनाव लड़ने के लिए भी गए थे, लेकिन इस बार उन्हें फिर से एक बार चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट से उम्मीदवार घोषित किया है और वो लड़ेंगे बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी के सामने। सीपी जोशी की लड़ाई को हालांकि इतना इजी नहीं समझना चाहिए। खैर, अगर मोदी मैजिक चला तो कोई बड़ी बात नहीं है कि जो सर्वे कह रहे हैं कि 25 लोकसभा सीटें आएंगी वो आ भी सकती हैं, लेकिन अगर प्रत्याशियों के चयन की बात आई तो चाहे चंद्रभान सिंह आक्या हो या वहां के कुछ बीजेपी के स्थानीय नेता जिनकी अदावत सीपी जोशी से है, उसका खामियाजा कहीं सीपी जोशी को भुगतना ना पड़ जाए, क्योंकि उदयलाल आंजना भी कद्दावर नेता हैं चित्तौड़गढ़ के। इसके बाद बात करें पांचवी लोकसभा सीट चूरू। आपको पता ही होगा कि देवेंद्र झाझड़िया को जब प्रत्याशी बना करके उतारा भारतीय जनता पार्टी ने, तो तब से ही चूरू के सांसद, मौजूदा सांसद भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर जीत कर आए राहुल कस्वां नाराज चल रहे थे, लेकिन उसके बाद अपनी जनता के बीच गए और जनता से पूछा शक्ति प्रदर्शन करके कि मुझे क्या करना चाहिए। अब जनता ने कुछ कहा हो या ना कहा हो, लेकिन उन्होंने congress ज्वाइन कर ली और अब congress से प्रत्याशी होंगे और सामने होंगे देवेंद्र झाझड़िया के। आगे बढ़े अगली लोकसभा सीट पर, तो यह है जालोर सिरोही की। जालोर सिरोही लोकसभा सीट पर वैभव गहलोत उम्मीदवार हैं। वैभव गहलोत पिछला चुनाव जोधपुर से लड़ चुके हैं गजेंद्र सिंह शेखावत के सामने, लेकिन करारी हार उन्हें वहां पर झेलनी पड़ी थी और मुख्यमंत्री होते हुए भी अशोक गहलोत अपने बेटे को वो चुनाव नहीं जीता पाए। लेकिन इस बार परिस्थिति दूसरी है। यहां पर बीजेपी के प्रत्याशी हैं लुम्बाराम चौधरी और वैभव गहलोत को जब टिकट मिला तो उन्होंने तुरंत रुख कर लिया जालोर का और वहां पर सांचौर, भीनमाल जितने भी एरिए हैं वहां पर जाकर के लोगों से मिले भी सही, शुभकामनाएं भी ली, बधाई भी ली, लेकिन वहीं लोगों से ये वादा भी चाहा कि congress की अगर कोई गुटबाजी है भी तो उसे खत्म करके वैभव गहलोत के समर्थन में सब साथ आ जाएं और शायद गुटबाजी को खत्म करने के लिए ही वैभव गहलोत को जालोर सिरोही भेजा गया है। अगली सीट जोधपुर। जोधपुर लोकसभा सीट जहां से वैभव गहलोत पिछला चुनाव हारे थे गजेंद्र सिंह शेखावत के, लेकिन गजेंद्र सिंह शेखावत को एक बार फिर बीजेपी ने वहां पर प्रत्याशी बना करके उतारा है। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का इस बार सामना होगा करण सिंह उचियारड़ा से। करण सिंह उचियारड़ा को जैसे ही टिकट मिला वैसे ही उन्होंने गजेंद्र सिंह शेखावत पर हमला बोल दिया और कहा कि ये बताएं कि 10 साल में जोधपुर में काम क्या किया है। गजेंद्र सिंह शेखावत के सामने करण सिंह उचियारड़ा खड़े हैं और उन्हें बताया जाता है दरअसल पायलट कैंप का। पायलट कैंप के वो हैं, लेकिन जानते हैं कि अगर जोधपुर में चुनाव जीतना है, अपनी स्थिति को मजबूत बनाए रखना है, तो जरूरी है कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से बना करके रखी जाए। और जैसे ही कल उन्हें टिकट मिला, प्रदेश congress कमेटी से गोविंद सिंह डोटासरा के हाथों से मिठाई खा करके वो निकले और पहुंचे अशोक गहलोत के आवास पर और उनका आशीर्वाद लिया। खैर आगे बढ़ते हैं, अगली लोकसभा सीट है उदयपुर। उदयपुर में मन्नालाल रावत भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं, ट्रांसपोर्ट विभाग के अधिकारी रहे और अब उन्हें प्रत्याशी बना करके उतारा गया है। उनके सामने इस बार यहां पर टिकट चेंज कर दिया है। 2009 में यहां से रघुवीर सिंह मीणा, जो सीडब्ल्यूसी के मेंबर भी हुआ करते थे congress वर्किंग कमेटी के, वो यहां से सांसद थे।
चौदह में फिर उन्हें उम्मीदवार बनाया, चुनाव हार गए। उन्नीस में फिर उन्हें उतारा, लेकिन फिर से वो चुनाव हार गए। लेकिन एक चीज और है, रघुवीर सिंह मीणा उदयपुर के बड़े आदिवासी और कद्दावर नेता माने जाते हैं, लेकिन उनकी पृष्ठभूमि जितनी मजबूत रही, रघुवीर मीणा की एंट्री राजनीति में जितनी तगड़ी और अच्छी थी, वो राजस्थान सरकार में भी मंत्री रहे, लेकिन अगर पिछले चार पांच चुनावों को आप देखें तो उनके हाथ हमेशा निराशा ही लगी है, वो चुनाव हारते रहे हैं। हाल ही में वो विधानसभा का चुनाव सलूम्बर से हारे हैं और जिस समय गहलोत गवर्नमेंट थी, राजस्थान सरकार थी, तब भी वो सलूम्बर से चुनाव हारे थे। अगली लोकसभा सीट की तरफ बढ़ते हैं और हाँ, आपको यहां पर यह भी बता दें कि रघुवीर मीणा का टिकट काट दिया है, लेकिन टिकट मिला है ताराचंद मीणा को। तो ताराचंद मीणा और मन्नालाल रावत का आमना सामना होगा उदयपुर में। अगली दो लोकसभा सीटों की बात करें <coughs> तो टोंक सवाई माधोपुर, यहां पर भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक अपने प्रत्याशी को मैदान में नहीं उतारा है, लेकिन congress ने यहां पर पहला दांव चल दिया है और दांव चला है हरीश मीणा के रूप में। आपको बता दें कि हरीश मीणा पूर्व केंद्रीय मंत्री नमो नारायण मीणा के भाई, नमो नारायण मीणा इसी सीट से चुनाव लड़ते हुए आए हैं। पिछला चुनाव वो हार गए थे, लेकिन उससे पहले यहां से सांसद भी रहे हैं। 2009 की बात करें तो केंद्रीय मंत्री रहे तब, और अब हरीश मीणा जो दौसा से 2014 में बीजेपी के टिकट पर जीतकर के लोकसभा पहुंचे थे, सांसद रहे थे, फिर बीजेपी छोड़ दी। पिछले 2018 के चुनाव में वो congress में शामिल हो गए और उन्होंने देवली उनियारा से चुनाव लड़ा विधायक का, चुनाव जीते। गहलोत सरकार में वो विधायक रहे और 2018 में फिर से 2023 में माफ कीजिएगा, हाल ही में फिर से उन्होंने चुनाव लड़ा विधायक का देवली उनियारा से और फिर से वो कर्नल किरोड़ी बैंसला के पुत्र विजय बैंसला को चुनाव हरा करके देवली उनियारा से वापस विधायक विधानसभा में पहुंचे हैं, विधायक बने हैं और अब पार्टी ने उन पर भरोसा जताया है सांसद के रूप में। अगली लोकसभा सीट की बात करें तो झुंझुनू, जहां से बृजेंद्र ओला को उम्मीदवार बना करके उतारा है। बृजेंद्र ओला के अलावा यहां पर कोई दूसरा उम्मीदवार था भी नहीं और ओला परिवार से हट करके congress यहां की राजनीति को कभी देख भी नहीं सकती। लेकिन यहां पर अभी तक बीजेपी ने अपने उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है। आप देख रहे थे कार्यक्रम kahisuni, दीजिए इजाजत, लेकिन हां, इस वादे के साथ हम आपको यहां पर छोड़ करके जा रहे हैं कि सियासी अपडेट इस एक हफ्ते में इकट्ठी करके और फिर से आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते बुधवार को। नमस्कार।
दिन भर की सारी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Rajasthan coverage को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप रहें अपडेटेड हमेशा।